Hello everyone, welcome to my channel Com Scholar. देखिए ITR form जो कि एक इंडिविजुअल जो कि इनकम जो अर्न करता है उसके लिए ITR फाइल करना बहुत ज़रूरी होता है। तो आज हम इसके बारे में कुछ ज़रूरी बातें देखेंगे कि ITR फाइल फॉर्म किसको करनी चाहिए एंड इसके लिए हमें जो है क्या किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए। तो आज हम डिस्कस करेंगे what are the types of ITR form and basically which form is right for the individual. So पहले देखते हैं कि अगर आपने ITR फाइल अगर टाइम पे अगर आपने फिल कर दी जो कि है before thirty of thirty first of July. देखिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से बोला गया है कि वह कि जो ड्यू डेट होती है जो कि होती है thirty first of July of every year, ठीक है। तो अगर आप उस डेट या उस डेट से पहले पहले अगर आप ITR फाइल कर देते हो तो उस पर आपकी ना तो कोई फीस होगी ना ही कोई पेनल्टी होगी। लेकिन अगर मान लीजिए अगर आपने जो है किसी भी रीज़न से अगर आप ये डेट मिस कर देते हो, यानी कि दैट मीन्स अगर आप ITR फाइल करते हो आफ्टर थर्टी फर्स्ट जुलाई, तो अगर आपके ऊपर कोई फीस या कोई पेनल्टी लगेगी तो वो किस तरह लगेगी। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे लिखा हुआ है if income is up to rupees two point five lakh then there will be no fees charge by the income tax department. Then अगर आपकी इनकम 2.5 लाख से ज़्यादा है और अप टू 5 लाख है तो उस पर जो फीस लगेगी वो आपकी लगेगी 1000, यानी कि जो ओवरऑल जो आपको टैक्स पे करना है उस पर एडिशन जो फीस अमाउंट हो जाएगा वो लग जाएगा 1000 का। जैसा मान लीजिए अगर आपका टैक्स लगा, सपोज आपकी इनकम जो है मान लीजिए 5 लाख तक है, मान लीजिए 4 लाख है, उसके बाद मान लीजिए अगर आपकी टैक्स लाइबिलिटी बन रही है, ओवरऑल जो टैक्स लाइबिलिटी बन रही है बिफोर सेस वो कितनी बन रही है, दैट इज सपोज मान लीजिए 2000, और आपने आफ्टर थर्टी फर्स्ट जुलाई अपने फाइल ITR फाइल करी है, तो पहले तो ये एडिशन फीस लगेगी 1000, यानी कि 2000 प्लस 1000, और फिर उसके ऊपर आपको जो है 4% जो है आपका सेस आपका ऐड हो जाएगा, राइट। तो इस तरह से आपकी जो है कैलकुलेशन होगी। और अगर आपकी इनकम 5 लाख से ज़्यादा है तो आपके ऊपर जो फीस लगेगी वो लगेगी रुपीज़ फाइव थाउजेंड, राइट। तो ITR फाइल करना ज़रूरी है कि अगर आप ड्यू डेट से पहले पहले कर दें तो ज़्यादा है। देखिए वैसे तो मोर और लेस कभी कभी मतलब मैक्सिमम चांस हमने देखा है कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट नोटिफाई कर देता है लेटर ऑन कि आपको डेट जो है एक्सटेंड कर देता है। देखिए ज़रूरी नहीं कि वो हमेशा करें। अब तक हमने देखा ट्रेंड जो देखा है वो हमने गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा कि जैसे देखिए लास्ट ईयर देखिए कोविड था, तो कोविड में देखिए बहुत सारी चीज़ थी कि भी वो हैंडल टाइमली नहीं हो पाई, तो इसलिए गवर्नमेंट ने वो जो है डेट जो है एक्सटेंड कर दी। लेकिन हो सकता है इस बार ना भी हो, अगर हो भी हो तो वो मैक्स टू मैक्स मान लीजिए कि अगस्त तक हो, बट मैं फिर भी बोलूँगा कि आप जो है थर्टी फर्स्ट जुलाई को ही आप लास्ट डेट लेके चलिए और आप जो है इस, इस डेट से पहले या इस डेट तक जो है आप जो अपनी ITR फाइल आराम से कर लीजिए।
चलिए आगे समझते हैं कि आईटीआर के टाइप्स क्या होते हैं। Major head source of income, यानी कि आपकी कोई इंडिविजुअल है तो उसकी सोर्स ऑफ इनकम, यानी कि वो इनकम जो है वो कहाँ कहाँ से वो अर्न कर सकता है। जैसे कि इनकम फ्रॉम सैलरी, यानी कि कोई सैलरी इनकम पर्सन हो, चाहे वो कोई सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, इवन का वो जो वो चाहे वो कोई पेंशनर क्यों ना हो, तो भी वो सैलरी में आएगी। या अगर कोई प्राइवेट कंपनी में काम कर रहा है तो भी वो इनकम फ्रॉम सैलरी में काउंट हो जाएगा। इसके बाद आता है आपके पास आपका इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, यानी कि मान लीजिए आपके पास दो घर हैं, एक घर में आप खुद रह रहे हैं, दूसरे घर में आप जो है इसको रेंट पे आपने इसको चढ़ा दिया, तो उसको बोलते हैं लेट आउट प्रॉपर्टी, ठीक है। तो एक घर आपका सेल्फ ऑक्यूपाइड हो गया, यानी कि जिसमें आप घर खुद रह रहे हैं, और एक प्रॉपर्टी आपकी होगी लेट आउट, जिसमें आपने इसको रेंट आपकी इनकम अराइज हो रही है। तो बाय वे ऑफ रेंट अगर आपकी कोई इनकम अराइज हो रही है तो वो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में जाएगी आप। देन इनकम फ्रॉम बिजनेस और प्रोफेशन, यानी आपका कोई प्रॉपर बिजनेस है, चाहे वो कोई आपका मैन्युफैक्चर से रिलेटेड हो, ठीक है, और अगर आप कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो तो आपका प्रोफेशन में काउंट हो जाएगा। इसके बाद आपका आता है इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन, यानी कोई ऐसी एसेट जो जिसे बेचकर आपने गेन किया है, चाहे वो कोई शेयर्स हो, चाहे वो कोई म्यूचुअल फंड्स हो, चाहे गोल्ड हो, चाहे सिल्वर हो, कोई भी अदर एसेट है जिसमें आपको ओवरऑल कुछ गेन हुआ है तो वो इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन में आपका आ जाएगा। इसके बाद आता है आपका इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज, यानी कि वो सोर्सेज जो चारों हेड में नहीं आते, जैसे salary, house property, business income, capital gain, इन सबको छोड़कर बाकी जितनी भी आपकी जो इनकम रह गई है वो सारी आपकी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में आ जाएगी। फॉर एग्जांपल, अगर आपने बैंक में पैसा रखा हुआ है तो सेविंग अकाउंट से आपको कोई इंटरेस्ट अर्न कर रहे हैं, या आपने कोई एफडी कराई है, या रिकरिंग डिपॉजिट से आपको कोई इनकम आ रही है, या आपको आपने कंपनी के शेयर लिए हुए हैं उससे आपको डिविडेंड मिल रहा है, ठीक है, या लॉटरी है, हॉर्स रेस है, तो वो सब कहाँ जाएगा आपका इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में आ जाएगा। इसके बाद आपका एग्रीकल्चर इनकम, ठीक है, तो एग्रीकल्चर इनकम से भी अगर आपको इनकम आ रही है तो आपकी कौन सा हेड बनेगा, इनकम फ्रॉम एग्रीकल्चर। तो ये मेजर सोर्स ऑफ इनकम है। याद रखना, ये जो मैं आज डिस्कस कर रहा हूँ ये मैं सिर्फ डिस्कस कर रहा हूँ फॉर द इंडिविजुअल, यानी ना तो मैं किसी फर्म की बात कर रहा, ना मैं एलएलपी की बात कर रहा, ना ही कोई किसी कंपनी की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं सिर्फ और सिर्फ एक इंडिविजुअल या एचयूएफ की बात करेंगे हम। अगर मान लीजिए अगर आपने ITR file wrong file कर दी, जैसे देखिए आज हम बात करेंगे mainly majorly ITR one, ITR two, ITR three and ITR four. अगर आपने रॉन्ग आईटीआर फाइल कर दी तो क्या होगा? तो इसका मतलब आप जो ऐसी इनकम है जो आप छुपाना चाहते हो तो उसको हम क्या मानेंगे, अनडिस्क्लोज्ड इनकम। ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के थ्रू रूल लिखा हुआ है कि अगर आपने रॉन्ग आईटीआर फॉर्म अगर आपने फाइल कर दिया तो इसका मतलब वो इनकम आपकी क्या माना जाएगी, अनडिस्क्लोज्ड इनकम माना जाएगी। And undisclosed income always be treated as black money, right, and it is to be tax at the rate thirty percent straight away.
जैसे मान लीजिए आप सैलरी इनकम पर्सन हैं, आप मान लीजिए शेयर्स में भी इन्वेस्ट करते हैं, आपने जो है अपने आपने मान लीजिए I T R file one four file कर दी, जबकि आपके शेयर से भी आपको जो है कैपिटल गेन अराइज हुआ है, लेकिन आपने इसको I T R one में ही दिखा दिया। तो इसका मतलब आप जो अपने शेयर से जो आपने जो इनकम जो अर्न हुई वो आप दिखाना नहीं चाहते, तो उसका मतलब क्या वो अनडिस्क्लोज इनकम होगी। तो और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट क्या कहता है कि अगर कोई इनकम अनडिस्क्लोज इनकम है तो उसको हम ब्लैक मनी मानेंगे, ठीक है, और वो हमेशा जो है वो थर्टी परसेंट टैक्स रेट से वो एप्लीकेबल होगा, राइट। तो ध्यान रखना, आपको पता होना चाहिए जब भी आप ITR file करना जा रहे हो तो आप कौन सा आप ITR form आपने कौन सा ओपन किया हुआ है। तो पहले आपको देखना है, फर्स्ट स्टेप देखना है आपको, पहले आपको देखना है कि आपकी ओवरऑल क्या टैक्सेबल इनकम कितनी है। इसके बाद आप देखना है कि आपकी इनकम जो है कहाँ कहाँ से अराइज हो रही है। जैसे हमने लास्ट स्लाइड में देखा कि क्या आपकी इनकम सैलरी से आ रही है, हाउस प्रॉपर्टी से आ रही है, अदर सोर्सेज आ रही है, पीजीपीपी से आ रही है, यानी कि बिजनेस आ रही है, प्रोफेशन से आ रही है, ठीक है, या आपकी कैपिटल गेन से आ रही है। तो उस तरीके से यहाँ पर इनकम टैक्स ने ITR बनाए हुए हैं, ठीक है, यानी कि एक ITR form का एक स्पेसिफाइड पर्पस दिया हुआ है। तो अगर आपने वो स्पेसिफिक पर्पस यानी कि उस कंडीशन को फुलफिल करते हो तो आपको वही ITR form आपको फाइल करना चाहिए, राइट। चलिए पहले बात करते हैं हम ITR one के ITR one को क्या किसे कहते हैं और आपको ITR one कब फाइल करना चाहिए। तो पहले वो बोला कि वो इंडिविजुअल जिनकी ओवरऑल जो इनकम है वो पचास लाख से कम है, ठीक है, पचास लाख से कम है। इसके बाद वो इंडिविजुअल जिसकी इनकम जो है वो कहाँ से अराइज हो रही है, फ्रॉम सैलरी या फिर पेंशन से आ रही है। इसके बाद आपकी इनकम कहाँ से आ रही है, हाउस प्रॉपर्टी से आ रही है, और जो इनकम आ रही है वो सिर्फ एक घर से आ रही है। इसके बाद अदर सोर्सेज, जैसे मैं बताता अगर आपका आपका सेविंग बैंक से इंटरेस्ट आ रहा है, एफ डी है, आर डी है या लॉटरी है, कुछ भी है, तो अगर अदर सोर्स भी आ रही है तो भी आप आपको I T R file file करना है। इसके बाद अगर आपकी agriculture income up to rupees five thousand है तो भी आपको I T R one करनी है। यानी कि ये सारी कंडीशंस है जिसमें आपको I T R one file करनी है, ठीक है। तो पहले चेक करना है आपको कि आपकी ओवर इनकम क्या पचास लाख से कम है। इसके बाद देखना है क्या आपकी क्या income salary, house property, other sources या एग्रीकल्चर से आ रही है, तो ये आपको I T R one file करनी चाहिए। यानी कि इसके अलावा आपकी कोई और हेड से इनकम नहीं आनी चाहिए, ठीक है। तो ये है आपका I T R one. Now move on to I T R two, यानी कि I T R to में आपको कब जाना चाहिए। अगर आपकी इनकम जो I T R one में है अगर वो पचास लाख से एक्सीड कर जाती है तो आपको I T R to की तरफ जाना चाहिए, ठीक है। इसके बाद आपकी अगर इनकम कैपिटल गेन से अराइज हो रही है, जैसे आपने शेयर्स बेचे या म्यूचुअल फंड्स बेचे या आपने डिबेंचर्स आपने सेल ऑफ किए हैं, या आपने कोई कमोडिटी जैसे गोल्ड या सिल्वर आपने सेल ऑफ करे हैं, कोई बिल्डिंग आपने बेची है या कोई ऐसी अदर एसेट जिस पे वो टैक्सेबल है, तो वो कैपिटल गेन में आपका आएगा। तो आपको अगर कैपिटल गेन से कोई इनकम अराइज हो रही है, ठीक है, तो आपको I T R to में जाना चाहिए।
इसके बाद अगर आपकी इनकम जो हाउस प्रॉपर्टी है मोर देन वन है तो भी आपको I T R to में जाना चाहिए। देखिए ये जो मैंने लिखा है जैसे income from everything in I T R one more than fifty fifty lakh, तो हमने क्या पढ़ा, जैसे सैलरी हो गया, हाउस प्रॉपर्टी हो गया, अदर सोर्सेज हो गया, ठीक है। तो अगर ये सब आपकी वहाँ पचास लाख तक है तो आपका टीयर वन है, लेकिन जैसे मान लीजिए ये दो इनकम आप मान लीजिए ये कैपिटल गेन आपका है ही नहीं, कैपिटल गेन आपका है ही नहीं, ठीक है, बट फिर भी आपकी बट आपकी ओवरऑल इनकम पचास लाख से एक्सीड हो रही है तो आपको I T R to में जाना जाना है। यानी कोई भी कंडीशन आपकी फिल फुलफिल होगी इनमें से तो आपको I T R to की तरफ जाना पड़ेगा। Last one that is income from unlisted shares और you are holding a directorship of a company, तो भी आपको I T R to file करनी है। देखिए आप ये मत समझना कि आपको इनमें से सारी कंडीशन नहीं, ऐसा नहीं है। आपको अगर एक भी कंडीशन फुलफिल कर दोगे ना इसमें इसमें से तो भी आपको I T R to की तरफ जाना पड़ेगा। जैसे देखिए फर्स्ट कंडीशन है कि आपकी I T R one में जितनी भी इनकम है अगर वह पचास लाख से एक्सीड करेगी तो भी आपको I T R to में जाना है। या मान लीजिए आपकी किसी भी हेड से इनकम नहीं है, सिर्फ कैपिटल गेन से है, मान लीजिए दस लाख आपकी कैपिटल सिर्फ कैपिटल गेन से आ रही है तो भी आपको I T R to की तरफ जाना पड़ेगा। या आपके पास मोर देन दो घर से यानी मोर देन टू हाउसेज से आपकी इनकम अराइज हो रही है तो भी आपको I T R to file करना है। इसके बाद आपने कोई अनलिस्टेड शेयर आपने होल्ड किए हुए थे उसने आपको सेल कर दिया, ठीक है, तो उससे जो इनकम जनरेट हो रही है तो भी आपको I T R to जाना है। तो ये मैं ये नहीं कह रहा कि आपको ये सारी कंडीशन फुलफिल करनी है, अब मैं कह रहा हूँ आपने कोई भी एक कंडीशन यहाँ पर आपने अपने आपकी इनकम अराइज हो रही है, कोई भी ये सब कंडीशन टिक हो जाती है तो भी आपको I T R to में जाना पड़ेगा। चलिए ना, <clears throat> इसके बाद अगर मान लीजिए अगर आपको कोई फॉरेन इनकम अराइज हो रही है, चाहे वो कोई भी इनकम हो, तो भी आपको I T R to file करनी है। इसके बाद अगर आपकी एग्रीकल्चर इनकम जैसे ही फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड से अगर कम है तो फिर आपको I T R to की तरफ जाना होगा। जैसे I T R one में था कि up to up to five thousand, लेकिन अगर मान लीजिए आपकी income agriculture income fifty lakh fifty five thousand से एक्सीड हो जाती है and up to fifty thousand है, ठीक है, तो आपको I T R to की तरफ जाना होगा। तो अगर इनमें से कोई भी एक कंडीशन फुलफिल जाती है तो आपको I T R to file करना है। अब आते हैं I T R three की तरफ, यानी जो भी I T R two I T R two में गिवन है वो तो यहाँ पर आएगा ही आएगा। इसके अलावा अगर मान लीजिए अगर आपकी कोई बिजनेस या प्रोफेशन इनकम आ रही है तो आपको I T R three की तरफ आपको जाना होगा, ठीक है। याद रखना ये बिजनेस जो प्रोफेशन, जैसे मान लीजिए बहुत लोग हैं जैसे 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 सैलरीड इनकम पर्सन होते हैं, वो जो है आजकल जो है जैसे इंटरडे में बहुत आ, खेलते हैं शेयर्स में, तो उनका जब वो स्पेकुलेटिव इनकम आ जाती है तो वो उनके लिए I T R three file करना कंपलसरी हो जाता है। जैसे मैंने आपको कहा था कि हर I T R firm का अपना एक स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, तो आपको उसी तरफ जाना होगा।
इसके बाद अगर मान लीजिए अगर आप किसी पार्ट, किसी फर्म में अगर आप पार्टनर हो तो उससे होने वाली जो भी इनकम आ रही है तो भी आपको I T R three के भी जाना होगा। अब आते हैं हम I T R four, जो कि एक एच यू एफ है, उनके लिए बात करें, यानी कि एच यू एफ है या अदर देन एल एल पी। अगर आपकी जो इनकम है बिजनेस आ रही है, और वो कौन सा बिजनेस है, प्रेजेंटिव इनकम, जैसे आज section forty four A D है, section four A D A है, सेक्शन फोर्टी फोर ए ई है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, या ऊपर आप, आप आई क्लिक पे बटन आप प्रेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको और डिटेल, आपको इन्फॉर्मेशन पता चलेगी कि प्रेजेंटिव इनकम बिजनेस किसे कहते हैं, और तब आपको पता लगेगा कि I T R four आपको फाइल करनी है या नहीं करनी। इसके बाद अगर आपकी इनकम फिफ्टी लाख तक है तो भी आपको जो है I T R four file करनी है, राइट। तो ये सारी कंडीशन अगर आप फुलफिल करते हो, इनमें से एक भी करते हो तो भी आपको ये फाइल करनी करनी है। जैसे मान लीजिए देखना ये जो प्रेजेंटिव इनकम बिजनेस है, अगर इसकी इनकम फिफ्टी लाख तक है तो आपको I T R four जाना है, एक्सीड कर जाएगी तो आपको अदर जो I T R हैं जैसे फाइव है, सिक्स है या सेवन है, उनमें दिखना होगा। वैसे देखिए मेजरली जो है I T R जो है टाइप्स होते हैं, I T R seven होते हैं, सेवन टाइप्स होते हैं, लेकिन मैंने आपसे सिर्फ और सिर्फ इंडिविजुअल की बात करी है, मैंने किसी एल एल पी की बात नहीं करी, किसी फर्म की बात नहीं करी, ठीक है, और ना ही किसी कंपनी की बात करी। अब आप बोले कि सर आपने अभी पिछले साइड में आपने फर्म की बात करी थी, वो मैंने पार्टनरशिप की बात करी, अगर आप पार्टनर हो तो ठीक है, तो उसके लिए बात करी है। तो ये था आपका I T R, I T R four. तो देखो आपको ये जो आज हमने डिस्कस किया, यानी कि, कि आपको जो है I T R कब कब फाइल करनी है, उसकी डेट्स क्या हैं एंड कौन कौन सी I T R आपको फाइल करनी चाहिए। Alright, I hope you have understood very well. Thank you.